हाई फ्रेंज बतक का जो चूजे होता है इन चूजे को तेजी से ग्रो करवाने के लिए हमें उनकी रहन सहन खान पन पर काफी ध्यान देना पड़ता है तो आज इस वीडियो की जरिये में आपको एक एसा प्रोटीन, केल्शियम, विटामीन का सोर्स के बारे में बताने वाला हूँ जिसे हम घर पर ही आराम से अपने चूज़ों को खिला सकते हैं तो वीडियो को बिना स्किप की अंतक जरूर देखे तो दोस्तों मैं आज बात करने वाला हूँ मसली के बारे में जी है फिश यानि मसली क्योंकि मसली जो होता है वो आपका बहुत ही असामी से बहुत ही कम पेसों में हम चूज़े के लिए प्रोटीन और केल्शियम का जुगार कर सकते हैं तो दोस्तों आपको तो पता ही है कि मसली प्रोटीन केल्शियम वीटामिन में बहुत ही रीच सोर्स माना जाता है तो सदीयों से ही लोग बतक को मसली खिलाते हैं तो यह देखिए वीडियो पर मैंने कह किया चार पीस मसली ली तो उन मसली का मैंने चोटा-चोटा टुकरा कर दी क्योंकि मैं बतक के चुजे को खिलाने वाला हूँ बरा बतक को खिलाने पर मैं बरा टुकरा दे देता लेकिन चोटे बतक के लिए चोटा-चोटा टुकरा करना पड़ता है तभी वो आसानी से खा सकते हैं तो देखिए मैं अपने हाथे पर उन मसलियों की छोटे-चोटे टोक्रे ले लिया और एक एक करके देने लगा अगर मैं एक साथ ही दे दूगा तो जो बरा डाक्लिंग्स होता है वो सब खालेगा और जो छोटा दो-चार होता है उसे कम मिलेगा हर एक छोटा हो या बरा डाक्लिंग्स को मसली का हिससा मिले उसका पूरा का और ध्यान रख रहा हो तो आप भी खिलाते साऻ मैं इस बात का ध्यान रखी है कि चाहे छोटा हो या बरा सबी चूजों को कम से कम दो-चार टुक्रे तो आराम से मिले दोस्ता कभी का बार छोटे साइज का मसली बहुत ही कम कीमत पर एकदम सस्ता में मिल जाता है तब मैं क्या करता हूँ जितना हो सके तो उस हिसाब से मैं छोटे साइज का भी मसली ले आता हूँ और छोटे मसली को काटने के बिल्कुल भी जरुरत नहीं परती साइज में छोटा होने के कारम डखलिंग्स आराम से खा लेते हैं तो दोस्तो विडियो खत्म होने से पहले आप सभी को में यही राय देना चाहता हूँ कि अगर आपके पास भी डखलिंग्स है और आप भी चाते हो कि आपका डखलिंग्स भी बहुत तेजी से बरा हो जाए तो उनके लिए हफते में एक या दो बर मसली का इंतेजाम जरूर किजिए तो दोस्तो आज के लिए इतना ही अगर वीडियो आप लोगों को अच्छे लगे तो प्लीज एक लाइक किजिए और जो आज पहले बार मेरे चैनल पर आये है प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राब करना ना बुले थैंक यू धन्यवाद गुड़नट झाल